हैं, तंदुरुस्त हैं, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, बहुत अच्छा टॉपिक लेकर के आज मैं आप लोग के सामने आया हुआ हूँ। बोर्ड मॉडल टॉपिक है फैराडे का नियम। फैराडे का दो नियम होता है, फैराडे का प्रथम नियम और फैराडे का द्वितीय नियम। फैराडे फर्स्ट लॉ और फैराडे सेकेंड लॉ। दोनों नियम जो है वो अपने आप में इंपॉर्टेंट है। दोनों नियम जो है आपके बोर्ड एग्जाम के व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दोनों नियम को आप अच्छे तरीके से समझिएगा और मुझे उम्मीद है कि बहुत सरल भाषा में हम लोग उसको पढ़ेंगे और आपको डिफिनीशन याद भी हो जाएगा, दोनों लॉ याद हो जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, डिफिनीशन में इसमें एक ही चीज मिलता है डिफाइन करने के लिए, वहां से भी दो मार्क्स का क्वेश्चन आता है, उसको हम लोग देखेंगे। उसके बाद दोनों नियम जो है, दोनों नियम सरल है, आसानी से हम लोग उसको देख। चलिए, तो टॉपिक है हम लोग का फैराडे का विद्युत विच्छेदन नियम। फैराडे का विद्युत विच्छेदन नियम, विद्युत विच्छेदन नियम, Faraday law of electrolysis, Faraday law of electrolysis, Faraday law of electrolysis, ठीक है। चलिए, तो इसमें देखिए, ये माइकल फैराडे द्वारा दिया गया नियम था। इसमें दो नियम हम लोग को मिला है और दोनों नियम जो है अपने आप में इंपॉर्टेंट है। दोनों नियम को हम लोग देखेंगे। हाँ ठीक, अभिनंदन कुमार, इम्यूनिटी और बढ़ाइए। देखिए ना, इम्यूनिटी काफी बढ़ गया है, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। एनर्जी जो है बना हुआ है, बहुत स्टोर हो गया है, उसको जल्द से जल्द जो है बाहर निकालने के लिए हम भी बेचैन हैं। आइए देखिए, तो सबसे पहले, सबसे पहला नियम है फैराडे का प्रथम नियम। यहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं फैराडे फर्स्ट लॉ से। फैराडे का प्रथम नियम, फैराडे का प्रथम नियम, Faraday first law of electrolysis. तो फैराडे ने दो फंडामेंटल लॉ दिया, एक को हम लोग फैराडे का प्रथम नियम कहते हैं और दूसरे को फैराडे का द्वितीय नियम कहते हैं। फैराडे का प्रथम नियम क्या कहता है? फैराडे का प्रथम नियम कहता है कि जब किसी विद्युत अपघटनी सेल से हम लोग विद्युत आवेश को प्रवाहित करते हैं या विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, कैसा सेल हम लोग को लेना है? विद्युत विच्छेदन किस सेल में होता है बउआ? इलेक्ट्रोलाइसिस, जिसे हिंदी में हम लोग विद्युत विच्छेदन कहते हैं, यह किस सेल में होता है? वैद्युत अपघटनी सेल में। पता है आप सभी लोग को किस सेल में होता है? वैद्युत अपघटनी सेल में, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में होता है। क्या? विद्युत विच्छेदन, जिसे इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोलाइसिस कहते हैं। तो यह किस सेल में होता है? वैद्युत अपघटनी सेल में। तो वैद्युत अपघटनी सेल में ही यह नियम को हम लोग को लागू करना है, ठीक है। तो जब किसी वैद्युत अपघटनी सेल से विद्युत आवेश को प्रवाहित किया जाता है या विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है, तो जितना अधिक विद्युत आवेश हम लोग प्रवाहित करेंगे, जितना अधिक विद्युत धारा हम लोग प्रवाहित करेंगे, उतना ही ज्यादा जो है मास ऑफ सबस्टांस यानी पदार्थ की मात्रा उतना ही ज्यादा घुलेगी, उतना ही ज्यादा विलीन होगी और उतना ही ज्यादा जमा होगी। तो घुलती कहां पर है? एनोड पर। एनोड छोर पर पदार्थ की मात्रा घुलती है, एनोड घुलता है और कैथोड पर जमा होता है। एनोड घुलता है और कैथोड पर जमा होता है। तो पदार्थ की मात्रा एनोड पर घुलती है और कैथोड पर जाकर जमा होती है, ठीक है। तो यही चीज है। तो जितना आवेश हम लोग प्रवाहित करेंगे उतना ही ज्यादा पदार्थ की मात्रा घुलेगी और कैथोड पर जमा होगी, यानी दोनों एक दूसरे का क्या होगा? समानुपाती होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, दोनों एक दूसरे का समानुपाती होगा। अब इसी को सजा करके लिख देना है, ठीक है। इस नियम के अनुसार, किस नियम के अनुसार? फैराडे के प्रथम नियम के अनुसार किसी विद्युत अपघटनी सेल से इस नियम के अनुसार किसी विद्युत अपघटनी सेल से विद्युत आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना, ठीक है, पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना प्रवाहित आवेश Q के समानुपाती होता है। पदार्थ की मात्रा को हम लोग स्मॉल एम से डिनोट करेंगे। पदार्थ की मात्रा को किससे डिनोट करेंगे? स्मॉल एम से डिनोट करेंगे। तो पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना प्रवाहित आवेश Q के समानुपाती होता है। यही इसका मेन कॉन्सेप्ट है, मेन यही इसका मीनिंग है। तो देखिए बउआ, लिखेंगे हम लोग इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार किसी विद्युत अपघटनी सेल से, किसी विद्युत अपघटनी सेल से आवेश प्रवाहित करने पर आवेश को Q से हम लोग डिनोट करेंगे, स्मॉल q से भी डिनोट कर सकते हैं, कैपिटल Q से भी डिनोट कर सकते हैं, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन वाली कोई बात तो नहीं होनी चाहिए। तो इस नियम के अनुसार किसी विद्युत अप-, विद्युत अपघटनी सेल से आवेश प्रवाहित करने पर, आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा और पदार्थ की मात्रा को हम लोग स्मॉल एम से डिनोट करेंगे। मात्रा का मतलब यहां से द्रव्यमान से संबंधित है, मास। पदार्थ की मात्रा स्मॉल एम का घुलना या जमा होना, डिपॉजिट होना और डिजॉल्व होना, घुलना या जमा होना प्रवाहित आवेश, प्रवाहित आवेश Q के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है।
समानुपाती होता है। ठीक है, इस नियम के अनुसार किसी विद्युत अपघटनी सेल से आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना प्रवाहित आवेश Q के समानुपाती होता है। यानी पदार्थ जितना घुलता है उतना ही जमा होता है, एनोड जितना घुलेगा उतना ही कैथोड पर जमा होगा। तो इसीलिए हम लोग लिखे हैं कि पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना प्रवाहित आवेश Q के समानुपाती होता है। कोई प्रॉब्लम? अब आ जाइए, आवेश को हम लोग किससे डिनोट कर रहे हैं? Q से। किसके किसके बीच रिलेशन है बउआ? तो पदार्थ की मात्रा। पदार्थ की मात्रा को हम लोग सूचित किससे कर रहे हैं? एम से। एम जो है वह क्या है? समानुपाती है। किसका? तो आवेश का। एम समानुपाती है किसका? आवेश का। आवेश क्यू का समानुपाती है एम। तो यहां से हम लोग अर्थात करके लिख सकते हैं, अर्थात, अर्थात एनालिटिकल फॉर्म में एम समानुपाती क्या होगा? क्यू। एम समानुपाती क्यू। एम समानुपाती होता है किसका? क्यू का समानुपाती होता है। अब आ जाइए बउआ, अब क्या होगा जी? M equals to Z Q. M equals to क्या हो जाएगा? जेड क्यू हो जाएगा। M equals to Z Q. जब इस साइन को हटाएंगे तो इसके बदले में जेड हटाएंगे। जब यह साइन हटेगा तो इसके बदले में क्या लगेगा? जेड आके सटेगा बउआ, है ना। इस समानुपाती साइन को बराबर करेंगे तो इसके बदले में जेड को सटाएंगे। तो साइन समानुपाती साइन हटा और इसके बदले में जेड स्थिरांक आकर के यहां पर सटा। और जेड को हम लोग क्या बोलते हैं? जहां जेड बराबर, जेड को हम लोग बोलते हैं पदार्थ का समतुल्यांक, समतुल्यांकी स्थिरांक या समतुल्यांक भी बोलते हैं। पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस of substance, electrochemical equivalence of substance, पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस ऑफ सबस्टांस, ठीक है। और इसको डिनोट किससे करते हैं? जेड से डिनोट करते हैं, जेड से डिनोट करते हैं, याद रखिएगा। तो इंग्लिश में इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस ऑफ सबस्टांस बोलते हैं और हिंदी में पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक बोलते हैं। और दूसरा चीज गौर कीजिएगा कि यहां से इसका डिफिनीशन भी पूछता है, इसका डिफिनीशन भी इंपॉर्टेंट है, परिभाषा दो मार्क्स में इसका डिफिनीशन पूछता है, परिभाषा आप लोग से पूछता है। अब आ जाइए तो m equals to हो गया बउआ Z into Q, M equals to आ गया Z Q, जहां Z बराबर हो गया पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक, m पता है, m क्या है, तो m बराबर हो गया पदार्थ का द्रव्यमान, पदार्थ का द्रव्यमान, ठीक है। यह जितना घुलेगा द्रव्यमान उतना ही जमा होगा, तो घुलित द्रव्यमान या बउआ जमा हुआ हुआ द्रव्यमान दोनों सेम होता है। अब आ जाइए Q क्या है जी, तो Q है आपका आवेश, Q क्या है, आवेश है, किसमें, कूलम में। Q का मतलब हो गया आवेश कूलम में, C में। अब गौर कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, यहां से जो है, यहां से हम लोग एक रिलेशनशिप निकाल सकते हैं। चूंकि Z जो हो गया, Z क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, Z क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, स्थिरांक हो गया, नियतांक हो गया। Z आपका कांस्टेंट हो गया, स्थिरांक हो गया, नियतांक हो गया। वेरिएबल कौन कौन है, तब वेरिएबल है आपका M और दूसरा कौन है, Q। M और Q आपस में वेरिएबल है, यानी M किस पर निर्भर है, Q पर निर्भर है। Q का मान बढ़ाएंगे M की मात्रा बढ़ेगी, Q का मान घटाएंगे M की मात्रा घटेगी, ठीक है। तो M जो है वह Q पर डिपेंड है, Q का मान बढ़ाने से M का मान बढ़ेगा, Q का मान घटाने से M का मान घटेगा। तो गौर करेगा जी, ए बउआ गौर करे, करेगा जी। देखो अब बताओ, यदि Q को हम Q1 कर दें तो Z तो कांस्टेंट रहेगा, Z उतना ही रहेगा, M क्या हो जाएगा, M1, यानी Q बदलेगा तो M भी क्या होगा, बदलेगा। तो M1 बराबर Z into Q one, ठीक है, यह इक्वेशन वन हो गया। इसी प्रकार तथा M2 बराबर क्या हो जाएगा, Z constant है, Z into Q to, यह इक्वेशन टू हो गया, यह इक्वेशन वन हो गया और यह इक्वेशन क्या हो गया, टू हो गया, हो गया ना। अब जो है समीकरण वन और दो से हम लोग निकाल सकते हैं, समीकरण एक और दो से बउआ। चलिए ऊपर में नियम को हम इरेज कर दे रहे हैं, देख लीजिए आप लोग। अब समीकरण वन और समीकरण टू से हम लोग निकाल देंगे, दोनों को बराबर कर देंगे, कैलकुलेट हो जाएगा। चलिए देखिए बउआ, लिखेंगे हम लोग समीकरण एक तथा दो से क्या हो जाएगा, दोनों को भाग देंगे बउआ तो M one upon M two equals to क्या हो जाएगा, Q one upon Q two. कोई प्रॉब्लम? जेड जो है दोनों में है, तो यह या एक यहां से रिलेशनशिप आ गया। Q1 आवेश प्रवाहित करने पर घुलित या जमा होने वाली पदार्थ की मात्रा है M1, और Q2 आवेश प्रवाहित करने पर घुलित या जमा होने वाली पदार्थ की मात्रा का मान कितना है, M2। ठीक है, तो M1 upon M2 equals to हो गया Q1 upon Q2। दोनों का रेशियो क्या है, सेम है, दोनों का रेशियो इक्वल है। अब आ जाइए, अब हम लोग देखते हैं किसको बउआ, तो पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक, पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक, समतुल्यांकी स्थिरांक, पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक, इसी को हम लोग डिनोट किससे करेंगे, कैपिटल जेड से। इसका डिफिनीशन पूछता है, इसको जो है बोर्ड मॉडल कर दीजिएगा, फैराडे का विद्युत विच्छेदन नियम।
इंपॉर्टेंट है, दोनों लॉ जो है इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के व्यू से, तो इसको बोर्ड मॉडल कर देना है। अब ध्यान दीजिएगा, पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक किसे कहते हैं, कैपिटल जेड किसे कहते हैं, इसको हम लोग डिफाइन करेंगे। <clears throat> गौर कीजिए, हम लोग फार्मूला जानते हैं M equals to Z Q, अभी अभी हम लोग पढ़े हैं M equals to Z Q पढ़े हैं, पढ़े हैं ना J, M equals to Z Q अभी अभी हम लोग पढ़े हैं, we know, ये हम लोग जानते हैं बहु। अब निकालना आपको किसको है डिफिनीशन, तो जेड का, तो जेड इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, एम अपॉन क्यू हो जाएगा, Z equals to M upon Q हो गया। अब बताइए बउआ, जब Q को हम लोग वन कर देंगे तो M जो है Z के बराबर हो जाएगा, Z M के बराबर हो जाएगा। Q को जब वन हम लोग कर देंगे, Q जब आपका वन हो जाएगा तो Z किसके बराबर हो जाएगा, M के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए चूंकि Q equals to one coulomb, then क्या हो जाएगा, Z equals to M। जब Q एक कूलम होगा तो Z किसके बराबर हो जाएगा, M के बराबर हो जाएगा। बस यही दोनों में, इसी दोनों टर्म में जो है डिफिनीशन छिपा हुआ है, इसी दोनों टर्म में परिभाषा छिपा हुआ है बउआ। अब इसी को लैंग्वेज में सजा करके लिख देना है। क्या लिखेंगे हम लोग, ध्यान दीजिएगा। किसी वैद्युत अपघटनी सेल से एक कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर, किसी वैद्युत अपघटनी सेल से कितना कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर, एक कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की घुली हुई मात्रा या जमा हुई मात्रा को उस पदार्थ का क्या कहते हैं, समतुल्यांकी स्थिरांक कहते हैं। उस पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक कहते हैं। कितना कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर, एक कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर। ठीक है, चलिए <coughs> ध्यान दीजिएगा, किसी विद्युत अपघटनी सेल से, किसी विद्युत अपघटनी सेल से, किसी विद्युत अपघटनी सेल से कितना कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर, एक कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर, एक कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर, प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा का, पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना, जमा होना उस पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक, उस पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक यानी जेड कहलाता है, जेड कहलाता है। ठीक है, किसी विद्युत अपघटनी सेल से एक कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर, किसी विद्युत अपघटनी सेल से एक कूलम्ब आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना उस पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक कहलाता है। ठीक है, तो यह यहां से आपका जो है डिफिनीशन मिल गया बउआ। यह जो है डिफिनीशन भी बोर्ड मॉडल है, इसको माइंड में रखना है। दो मार्क्स का यहां से आपका क्लियर हो जाएगा। Z equals to M upon Q, Q जब एक कूलम होगा तो Z किसके बराबर हो जाएगा, M के बराबर हो जाएगा। Q जब वन कूलम हो जाएगा तो Z M के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब आ जाइए, अब आपको हम दूसरे फॉर्मूला की तरफ लेकर के चलते हैं, जो फॉर्मूला जो है इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल के व्यू से। वहां से आसानी से हम लोग दो से तीन टर्म में न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। ठीक है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन वहां से इंपॉर्टेंट है तो उस क्वेश्चन को हम लोग बनाएंगे, ध्यान दीजिएगा। <coughs> गौर कीजिए बउआ, <coughs> ध्यान दीजिएगा। फार्मूला हम लोग के पास क्या है, तो फार्मूला हम लोग अभी अभी हम लोग ड्राइव किए हैं, M equals to Z into Q। ए बउआ गौर करेगा जी, यहां पर M equals to Z into Q होता है। अब आ जाइए, चूंकि Z equals to, Z equals to formula होता है E upon F। Z equals to formula क्या होता है, E upon F। Z equals to E upon F। बता रहे हैं सब क्या चीज है। जहां E बराबर, E को क्या बोलते हैं, E को बोलते हैं पदार्थ का तुल्यांकी भार, ई को बोलते हैं पदार्थ का तुल्यांकी भार, इक्विवेलेंट वेट। आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे इक्विवेलेंट वेट, और हिंदी इसका जानते हैं तुल्यांकी भार। <coughs> क्या होता है तुल्यांकी भार, अभी अभी हम लोग देखेंगे, कुछ देर वेट करना है। तुल्यांकी भार क्या होता है इसको अभी अभी जस्ट हम लोग देखेंगे, बताएंगे तुल्यांकी भार से तुल्यांकी भार हम लोग कैसे गणना करेंगे, ठीक है ना, इसके बारे में अभी आप लोग को सिखाएंगे। एफ बराबर, एफ बराबर होता है छियानवे हजार पांच सौ कूलम। एफ बराबर क्या होता है, छियानवे हजार पांच सौ कूलम, ठीक है ना। ऐसे एनसीईआरटी जो है छियानवे हजार चार सौ सतासी कूलम इसको लाती है। एक मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान, एक फैराडे का मतलब होता है एक मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान। एक मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश के मान को हम लोग एक फैराडे बोलते हैं, जिसका मान छियानवे हजार पांच सौ कूलम यानी छियानवे हजार चार सौ सतासी कूलम होता है, ठीक है। अब गौर कीजिएगा, Q equals to क्या होता है? Q equals to होता है I into T। Q equals to क्या होता है? I into T। Q equals to formula बउआ I into T। I क्या है? करंट, विद्युत धारा, ठीक है, जिसे हम लोग एम्पियर में मापते हैं। I है आपका करंट, विद्युत धारा है। और T क्या है? T है समय, किसमें? सेकेंड में। T है आपका समय सेकेंड में। तो आ जाइए, देखिए, जहां I बराबर, I बराबर विद्युत धारा, I बराबर विद्युत धारा एम्पियर में, A का मतलब एम्पियर बउआ, A का मतलब एम्पियर में, और T का मतलब समय, समय किसमें? तो सेकंड में, समय सेकंड में बउआ, ठीक है। अब बताइए, Z बराबर आ गया E upon F, Q equals to आ गया I T, और दोनों के वैल्यू को उठा करके इसमें पुट कर देना है। किसमें? समीकरण ए में। दोनों के मान को, दोनों के मान को, किसके किसके मान को? तो Z के मान को और Q के मान को, दोनों के मान को समीकरण ए में, रखने पर, समीकरण ए में रखने पर। आ जाइए बउआ, दोनों के मान को उठा करके किसमें रख देना है, समीकरण ए में रख देना है। जेड का वैल्यू कितना रखेंगे, ई अपॉन एफ रखेंगे। रखिए, जेड का वैल्यू हो जाएगा बउआ E upon F. Left side में एम है, एम को एम छोड़ देना है, ई अपॉन एफ। क्यू का वैल्यू कितना रखेंगे, जेड का वैल्यू रख दिए ई अपॉन एफ, क्यू का वैल्यू कितना I T, तो क्यू के जगह पर I T रख देंगे। तो एम इक्वल्स टू क्या आ गया, E by F I T. A बउआ, ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है जी, इसको याद रखना है न्यूमेरिकल्स के लिए। M equals to E upon F I T, M equals to E upon F I T, ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको माइंड में सेट करके रखना है। M equals to E upon F I T. कोई प्रॉब्लम? चलिए चलिए ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। अब M equals to E by F I T, यहां तक क्लियर है। चलिए, प्रॉब्लम नहीं है किसी को, किसी को कुछ प्रॉब्लम होता है तो उसको कमेंट में जो है आप लोग पूछ सकते हैं। आरती त्रिगुण सर आपका क्लास कितने बजे? चार बजे से चलता है, हिंदी मीडियम। मिटा दे इसे, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लिए होंगे उसका, इरेज कर देते हैं इसे और तब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है बउआ, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा। मिटा देते हैं।
इसको जल्द से जल्द बउआ हम लोग को समाप्त करना है, क्योंकि पिछले दस दिनों से मेरी तबीयत जो है खराब थी तो क्लास नहीं चल पाया है, क्लास बाधित है, उसको मेंटेन करना है, इसलिए हम लोग जो है डेढ़ घंटे का क्लास आज से स्टार्ट किए हुए हैं। आज आपका क्लास जो है डेढ़ घंटे का चलेगा, कल भी डेढ़ घंटे का चलेगा, जब तक तब तक डेढ़ घंटे का चलेगा जब तक ये चैप्टर हम लोग समाप्त नहीं कर देते हैं, ठीक है ना। तो ताकि हम लोग का जो भी पीछे का क्लास छूटा हुआ है उसका मेंटेनेंस हो जाएगा। तो डेढ़ घंटे का रेगुलर क्लास चलेगा। इधर आ जाइए, गौर कीजिएगा। फीवर को बहुत ज़्यादा प्रेम हो गया था बउआ हमसे। फीवर बोल रहे थे कि आप बड़ा जो है बच्चा लोग से प्रेम करते हैं, हम आपको छोड़बे नहीं करेंगे, ठीक है। तो हम भी कहते कहते थे कि चलो ठीक है, तुम ही पकड़ी रहो, कारण है कि तुम छोड़ोगी तो कहीं दूसरे दूसरा मत पकड़ ले तो और भयानक समस्या हो जाएगी। कौन? कोरोना, उसका भी डर था ना। तो अब जो है कोई प्रॉब्लम नहीं है, जितना उसको प्रेम करना था हमसे प्रेम करके वो चली गई। अब अब जो है अब हमें आप लोग को प्रेम करना है, तो रेगुलर जो है या प्रेम वाली बात डेढ़ घंटे चलेगी, ताकि हम लोग जल्द से जल्द इस विद्युत रसायन चैप्टर को बर्बाद करें हम लोग, ठीक है ना। तो इनसे जो है, इनसे भी हम लोग बहुत दिनों से प्रेम किए हुए हैं, अब थोड़ा सा प्रेम का मोह माया हम लोग त्यागेंगे, क्योंकि पुराना रिश्ता छोड़ो और नया रिश्ता जोड़ो, यही जो है कलयुग की प्रगति का मंत्र है। कलयुग में वही आदमी प्रगति करता है जो पुराना रिश्ता छोड़ता है और नया रिश्ता जोड़ता है, है ना, उसी की प्रगति होती है। तो हम लोग भी उसी अवधारणा पर चलेंगे, ठीक है। आइए, तो कौन कौन फार्मूला मिला जी फैराडे के प्रथम नियम में? कौन कौन फार्मूला मिला, मिला याद हो गया? कौन कौन फार्मूला मिला? पहला मिला एम बराबर क्या जी, तो जेड इंटू क्यू जी। ए बउआ जी, एम बराबर क्या जी, तो एम बराबर जेड इंटू क्यू जी। आ सब कुछ पता है आप लोग को। एम क्या है, एम किसे कहते हैं? तब पदार्थ की घुलित मात्रा या जमा होने वाली मात्रा को एम कहते हैं जी। और जेड किसे कहते हैं? तो जेड हो गया पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक। जेड किसे कहते हैं जी?
ठीक है, जेड किसे कहते हैं बउआ? पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक। आ क्यू किसे कहते हैं? क्यू कहते हैं आवेश को, और आवेश का मान किसमें होना चाहिए? कूलम्ब में। क्यू कहते हैं आवेश को, आवेश का मान कूलम्ब में। आ जाइए बउआ, ध्यान दीजिएगा। और क्या पढ़े? जेड तो कांस्टेंट होता है और यही तो नियम है। फैराडे का प्रथम नियम कहता है कि पदार्थ की घुली हुई मात्रा या जमा होने वाली मात्रा, पदार्थ की घुली हुई मात्रा या जमा होने वाली मात्रा यानी एम किस पर निर्भर करता है? क्यू पर निर्भर करता है। यानी पदार्थ की घुलित मात्रा या जमा होने वाली मात्रा प्रवाहित आवेश क्यू के समानुपाती होता है, प्रवाहित आवेश क्यू के समानुपाती होता है। ठीक है, तो आ जाइए बउआ, M equals to Z into Q, M बराबर जेड क्यू। कोई प्रॉब्लम? अब आ जाइए उसके बाद, तो जब एम और क्यू समानुपाती होता है तो दोनों का अनुपात क्या होगा? समान, समान होगा। Q two upon Q one, M two upon M one बराबर Q two upon Q one, दोनों का अनुपात क्या होगा? समान होगा। द्रव्यमान का अनुपात और आवेश का अनुपात, दोनों का अनुपात समान होगा। क्लियर है इसमें? चलिए, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। हाँ, एम बराबर जेड क्यू। आकर्षण कुमार ना, आकर्षण कुमार आपके क्वेश्चन का आंसर है नो। अब इसको मिटा दें। चलिए, नियम भी याद हो गया। किसी विद्युत अपघटनी सेल से, कैसे सेल से? किसी विद्युत अपघटनी सेल से, किसी विद्युत अपघटनी सेल से आवेश प्रवाहित करने पर, क्या प्रवाहित करने पर? आवेश प्रवाहित करने पर। याद हुआ बउआ? अरे एकदम फटाफट बोलेगा जी। किसी विद्युत अपघटनी सेल से क्या प्रवाहित करने पर? आवेश प्रवाहित करने पर। क्या प्रवाहित करने पर? आवेश प्रवाहित करने पर। घुली हुई मात्रा या जमा होने वाली मात्रा, घुली हुई मात्रा या जमा होने वाली मात्रा, ब्रैकेट में स्मॉल एम, मात्रा को किसे डिनोट करेंगे? स्मॉल एम से डिनोट करेंगे। घुली हुई मात्रा या जमा होने वाली मात्रा, और इसको डिनोट किससे करेंगे? स्मॉल एम से करेंगे।
ठीक है, प्रवाहित आवेश क्यू के समानुपाती होता है, प्रवाहित आवेश क्यू के समानुपाती होता है। बर्बाद हो गया प्रथम नियम। अब हाथ धो के किस पर पड़ना है जी? द्वितीय नियम को बर्बाद करना है। तो आइए हम सब मिल करके बर्बाद करते हैं। किसको बर्बाद करते हैं? द्वितीय नियम को। किसके द्वितीय नियम को? तो फैराडे के द्वितीय नियम को। आ जाइए बउआ, फैराडे का द्वितीय नियम, फैराडे का द्वितीय नियम, फैराडे का द्वितीय नियम, फैराडे सेकेंड लॉ। चलिए, फैराडे का द्वितीय नियम, फैराडे सेकेंड लॉ। कोई प्रॉब्लम? तो फैराडे का द्वितीय नियम अब हम लोग बर्बाद करेंगे बउआ। आ जाइए, गौर कीजिए। <clears throat> क्या कहता है फैराडे का नियम, द्वितीय नियम? फैराडे का द्वितीय नियम कहता है कि अलग अलग विद्युत अपघटनी से ले लीजिए दो चार गो, चार गो, पांच गो, छह गो, जय गो मन करे तय गो, अलग अलग चार पांच गो विद्युत अपघटनी से ले लिए, लेकिन सारे सेल से, सारे सेलवा से बउआ समान विद्युत आवेश प्रवाहित कीजिए। सारे सेल से समान विद्युत आवेश प्रवाहित करना है। पांच कूलम्ब एक विद्युत अपघटनी सेल से प्रवाहित किए तो दूसरे से भी पांच कूलम्ब, तीसरे से भी पांच कूलम्ब, चौथे से भी पांच कूलम्ब, पांचवें से भी पांच कूलम्ब। यानी विभिन्न विद्युत अपघटनी सेल से समान आवेश प्रवाहित करने पर, अलग अलग विद्युत अपघटनी सेल से समान आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना, पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना उस पदार्थ के तुल्यांकी भार के समानुपाती होता है, उस पदार्थ के तुल्यांकी भार के समानुपाती होता है। क्लियर है? तो आइए बउआ, आइए बर्बाद कीजिए इसको। <coughs> क्या लिखेंगे हम लोग? तो अलग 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 विद्युत अपघटनी सेल से, विद्युत अपघटनी सेल से एकदम सरल भाषा में, सरल बउआ, सरल मतलब साधारण, सरल ना सरल, ठीक है ना, साधारण भाषा में हम लोग लिख रहे हैं। अलग अलग विद्युत अपघटनी सेल से, अलग अलग विद्युत अपघटनी सेल से क्या करने पर, अलग अलग विद्युत अपघटनी सेल से समान आवेश प्रवाहित करने पर, कैसा आवेश बउआ? समान आवेश प्रवाहित करने पर, प्रवाहित करने पर, समान आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा का, पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना, पदार्थ की मात्रा का घुलना या जमा होना, घुलना या जमा होना। आप पदार्थ की मात्रा को किसे डिनोट करते हैं जी? स्मॉल एम से। घुलना या जमा होना उस पदार्थ के, उस पदार्थ के, उस पदार्थ के तुल्यांकी भार, उस पदार्थ के तुल्यांकी भार ई के समानुपाती होता है, ई के समानुपाती होता है, समानुपाती होता है। अलग अलग विद्युत अपघटनी सेल से समान आवेश प्रवाहित करने पर पदार्थ की मात्रा एम का घुलना या जमा होना उस पदार्थ के तुल्यांकी भार ई के समानुपाती होता है। अर्थात बउआ क्या हम लोग लिख सकते हैं जी? तो लिख सकते हैं एम समानुपाती के कर, हे कर, के कर बउआ ई के, एम समानुपाती ई, है ना। अब आ जाइए, आप वही केस होगा। यह अभी जो है, यह अभी किसका संबंध बताया हुआ है? फैराडे का। ये संबंध किसने बताया है? फैराडे महोदय ने। तो यहां पर भी बउआ भूत को हटाएंगे तो बदले में जेड को सटाएंगे। आ जाइए जी, तो एम बराबर क्या हो जाएगा? जेड इंटू ई। एम बराबर क्या हो जाएगा? जेड इंटू ई। एम बराबर जेड इंटू ई। कोई दिक्कत है? चलिए, जेड वही है जो आप पहले से जानते हैं, है ना। क्या जानते हैं? तो जेड बराबर जानते हैं आपकी पदार्थ का समतुल्यांकी, समतुल्यांकी स्थिरांक कहलाता है। जेड को हम लोग क्या कहते हैं? पदार्थ का समतुल्यांकी स्थिरांक कहते हैं। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिएगा।
कैप राजू जायसवाल, कब चैप्टर समाप्त होगा? होगा, बर्दाश्त किए रहना है, बहुत जल्दी हम लोग इसको बर्बाद करने वाले हैं। समाप्त नहीं, पूर्णतः बर्बाद करने वाले हैं। समाप्त कौन करता है, है ना, हम लोग तो डायरेक्ट बर्बाद करते हैं। आइए, घबराने की बात नहीं। प्रियंका चौबे, एम बराबर जेड ई, हाँ ठीक है, साइन हटेगा तो जेड आ जाएगा, ठीक। चलिए आगे देखिए, एम बराबर जेड ई हो गया। अब बताइए, जब ई दोनों का दोनों समानुपाती है तो ई दोनों का भी अनुपात बराबर होगा ना, यानी एम टू बटा एम वन बराबर उधर का लिखेंगे। अरे जब समानुपाती क्यू रहता था तो क्यू टू बटा क्यू वन, और जब ई आ गया क्यू हटा ई सटा तो ई टू बटा ई वन हो जाएगा। एम टू बटा एम वन बराबर ई टू बटा में ई वन। तो आ जाइए बउआ, ए बउआ, ला ला क्या लिखेंगे, अर्थात क्या हो जाएगा बउआ, दोनों में समानुपाती संबंध है, इसलिए M two upon M one बराबर ई टू अपॉन क्या हो जाएगा E one. M two upon M one बराबर E two upon E one, ठीक है। और इसको जो है, इसको मान लेना है इक्वेशन बी, इसको इक्वेशन बी मान लेना है सेकेंड लॉ वाले को। और प्रथम नियम से, from first law, first law से हम लोग जानत हैं, क्या जानत है फर्स्ट लॉ से जी, कि M two upon M one बराबर क्या होता है, M two upon M one बराबर होता है Q two upon Q one होता है ना। यह हो गया, यह जो है हो गया इक्वेशन ए, क्योंकि फर्स्ट लॉ से था तो वह इक्वेशन ए, यह हो गया इक्वेशन बी। देखिए तो दोनों का लेफ्ट साइड बराबर है जी, दोनों के लेफ्ट साइड में क्या बैठा है M two upon M one, दोनों के लेफ्ट साइड में M two upon M one और राइट साइड में एगो का E two upon E one और दूसरे का Q two upon Q one. तो हम लोग नहीं लिख देंगे कि फ्रॉम ए एंड बी, समीकरण ए तथा बी से, समीकरण ए तथा बी से बायां पक्ष जब बराबर है तो दायां पक्ष भी बराबर होगा। It means क्या हो जाएगा, it means हो जाएगा E two upon E one बराबर Q two upon Q one. आ यह दोनों किसके बराबर है, M two upon M one के।
तो E two upon E one बराबर Q two upon Q one, यह दोनों किसके बराबर है, M two upon M one के बराबर है। तो फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ दोनों मिल गया, रिलेशनशिप आ गया, ई टू बराबर ई वन बराबर Q two upon Q one, आई दोनों जो है बराबर है के कर M two upon M one के। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ ठीक। करमचंद कुमार, क्या ओके सर? अच्छा ठीक है, ठीक। चलिए आप ध्यान दीजिएगा, इसमें क्लियर है, किसी को कहीं कोई दिक्कत नहीं है बउआ, दोनों जो है लॉ याद हो गया। देखिए सेकेंड लॉ में क्या था, सेकेंड लॉ में दो चार गो विद्युत अपघटनी से लिया गया, चार गो पांच गो विद्युत अपघटनी से लिया गया अलग अलग, आ सारा विद्युत अपघटनी सेल से एक ही प्रकार का आवेश प्रवाहित किया गया, समान आवेश। माने समान आवेश में कैसन, देखे में समान है, रंग रूप में समान है ना, कूलम्ब में आवेश की मात्रा समान प्रवाहित की गई। अगर एगो विद्युत अपघटनी सेल से 50 कूलम्ब आवेश प्रवाहित किया गया तो दूसर को विद्युत अपघटनी सेल से 50 कूलम्ब आवेश प्रवाहित किया गया, और तीसर को से 50 कूलम्ब आवेश प्रवाहित किया गया, और तीनों से समान आवेश प्रवाहित करके, चारों से समान आवेश प्रवाहित करके यह देखा गया कि पदार्थ की मात्रा जो घुलती है या जमा होती है वह उस पदार्थ के तुल्यांकी भार के समानुपाती होता है। यानी पदार्थ की मात्रा बढ़ेगी तो उसका तुल्यांकी भार भी क्या होगा, बढ़ेगा। उसका तुल्यांकी भार बढ़ेगा तो पदार्थ की मात्रा भी बढ़ेगी, तुल्यांकी भार घटेगा पदार्थ की मात्रा भी घटेगी। ठीक है, यानी एम समानुपाती ई कहां से, सेकंड नियम से, और प्रथम नियम से एम समानुपाती Q, M two upon M one बराबर E two upon E one second law से, M two upon M one बराबर Q two upon Q one first law से, आ दोनों बराबर हो गया। दोनों में जो है कांस्टेंट क्या आएगा, साइन हटेगा, साइन को समानुपाती साइन को बराबर कीजिएगा तो जेड आएगा। ठीक है, चलिए <clears throat> हाँ ठीक, हाँ देखिए हरिशंकर कुमार जी का स्टेटमेंट आया है, केमिस्ट्री बर्बाद आ स्टूडेंट आबाद। हाँ एकदम बउआ यही कायम रखना है।
<coughs> अब हम लोग देखेंगे थोड़ा क्वेश्चन को बउआ, थोड़ी न्यूमेरिकल्स को हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। दोनों नियम जो है आप लोग याद कर लीजिएगा, बहुत दिन रेस्ट किए हैं आप लोग, तो नियम याद कर लेना है। <clears throat> चलिए क्वेश्चन देखिए बउआ, क्वेश्चन जो है हम लोग बनाएंगे, अब इस पर न्यूमेरिकल्स बनाएंगे, निकालते हैं न्यूमेरिकल्स एनसीईआरटी का। आ जाइए बउआ, ध्यान देगा जी। हाँ, कह रहा है कि निम्नलिखित अपचयन के लिए कितने आवेश की आवश्यकता पड़ेगी। निम्नलिखित अपचयन के लिए कितने आवेश की आवश्यकता पड़ेगी। आ जाइए क्वेश्चन नंबर एनसीईआरटी एक्सरसाइज का क्वेश्चन है बउआ, एनसीईआरटी एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। आ क्वेश्चन नंबर कितना है तो 3.12, क्वेश्चन नंबर 3.12 है, ठीक है। सहले सहले अब हम लोग समाप्ति की ओर हैं, अब आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, हम लोग इसको बहुत कम समय में बर्बाद करने के कगार पर हैं, ठीक है ना। तो इसलिए एकदम ध्यान दिए, ध्यान दिए हुए रहिएगा। उम्मीद है कि चार पांच क्लासों में यह बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। <coughs> आ, इसको बर्बाद करने के बाद जो है उसके बाद हाथ धो करके पड़ जाना है किस पर, ठोस अवस्था पर, सॉलिड स्टेट पर। चलिए, तो क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित अपचयन, निम्नलिखित अपचयन, निम्नलिखित अपचयन के लिए आवेश की कितनी आवश्यकता पड़ेगी, आवेश की कितनी आवश्यकता पड़ेगी, कितनी आवश्यकता होगी। ए बउआ देखेगा जी, पहला नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है one mole L three plus को ए एल में, one mole A L three plus से क्या ए एल, को ए एल में। ए बउआ सेकेंड नंबर का है जी, तो one mole, one mole C U two plus को सी you two plus को सी यू में, ठीक है। आ जाइए आ तीसरा number one mole M N O four minus को एम एन टू प्लस में अपचयित करना है। आ जाइए ना, देखिए ना जी, देखिएगा। तैयार हैं आप लोग? बर्बाद किया जाए इसको। <clears throat> राजू जायसवाल जी, हाँ हिंदी मीडियम आज स्टार्ट हुआ है, <clears throat> कल ही से स्टार्ट होता। चलिए ध्यान दीजिए, अब हम लोग थर्ड नंबर सेकेंड नंबर, हम बउआ है पहिल का दूसर का दोनों में से जो है आप चॉइस कर लीजिए, आप किसको जो है सबसे ज्यादा लाइक कर रहे हैं लाइक कर लीजिए, उसी को बताएंगे, दोनों नहीं बताएंगे, एगो आपके लिए छोड़ देंगे, ठीक है। घरवाली मेरी और साली आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो आप डिसाइड कर लीजिए दोनों में से कौन आपको पसंद है, कौन बता देंगे, एगो बता देंगे आ एगो जो है आप रख लीजिए, उसको आप बर्बाद कर दीजिएगा। तो बताइए बउआ कौन बर्बाद करें हम, पहिलका के दूसर का? तीसर का तो हम जरूरे बर्बाद करेंगे, तीसर का आप लोग को नहीं देंगे। <clears throat> एक नंबर तीसर का तो वो हमर है ही है जी, तीसर का पर हमारा अधिकार है, इसको तो हम पहले ही जो है चॉइस कर लिए। पहिल का दूसर का में जो है आप लोग को देखना है, ठीक है। आ जाइए, ध्यान दीजिएगा। <coughs> सेकेंड नंबर कौन है? फर्स्ट नंबर, अच्छा अच्छा चलिए फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर की संख्या ज्यादा है, फर्स्ट नंबर बता देते हैं। One mole A L three plus किसमें जाएगा बउआ? ए एल में। बताइए तो एल थ्री वन मोल लिखने का जरूरत ही नहीं है, याद होगा आप लोगों को, जिसके सामने कोई ना ओकरा सामने एक आ एक ईश्वर होता है, ईश्वर अदृश्य होता है, वह दिखाई नहीं देता है।
तो जेकरा आगे केहू ना ओकरा आगे भगवान, आ भगवान एगो, तो एक लिखने का जरूरत नहीं है बउआ। आ अपचयन होता है, अपचयन, अपचयन का मतलब इलेक्ट्रॉन ग्रहण, अपचयन का मतलब इलेक्ट्रॉन ग्रहण, अपचयित कर जाना, पचा जाना। ला तो एकरा में कै गो इलेक्ट्रॉन चाहिए बउआ? तीन गो इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब एक मोल एल थ्री प्लस है तो कै मोल इलेक्ट्रॉन? तीन मोल इलेक्ट्रॉन। जब इसको मोल में बोलेंगे तो इसको भी मोल में बोलेंगे। एकरा आगे एक, एकर मतलब एक मोल एल थ्री प्लस कै मोल इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया जी? तीन मोल इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके आ एक मोल एल प्लस में अपचयित हो गया, एक मोल एल बना दिया, एक मोल एल बना दिया। हई मोल बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, लिखने की जरूरत है क्या? यहां पर ऑलरेडी एक मोल एल थ्री प्लस है, तो एक मोल एल थ्री प्लस तीन मोल इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके एक मोल एल बना दिया, एक मोल एल में अपचयित हो गया। कोई दिक्कत? तब बताइए, एक मोल एल थ्री प्लस को अपचयित होने में, अपचयित होने में कितने मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ी? थ्री मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ी, पड़ी ना? तो एक मोल एल थ्री प्लस को एल में अपचयित होने के लिए, अपचयित होने के लिए, अपचयित होने के लिए कितने मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ी? थ्री मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता, थ्री मोल इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। तब बताइए तब बउआ, ए बउआ, एक मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना जी? तो छियानवे हजार पांच सौ कूलम होता है ना। तो तीन मोल इलेक्ट्रॉन पर आवे, इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना? तो छियानवे हजार पांच सौ कूलम को कितना से गुणा कर दोगे? तीन से जितना आएगा उतना कूलम आंसर हो जाएगा जी। आ गया आंसर, बन गया। तो दूसर का बना सकते हैं, ठीक है, दूसर का को बना लीजिएगा। और तीसर का तो जो है हम पसंद कर लिए हैं पहले ही जी, तीसर का को हम बनाएंगे, है ना। आप खाली जो है टुकुर टुकुर देखिएगा, गौर कीजिएगा आप लोग। हाँ, छियानवे हजार पाँच सौ कूलम होता है, छियानवे हजार चार सौ सतासी कूलम भी होता है, छियानवे हजार चार सौ सतासी कूलम भी होता है, आप उसका भी वैल्यू पुट कर सकते हैं, एनसीईआरटी जो है उतना लिखता है। हाँ देखिए रविशंकर कुमार जी का आ गया टू का एक लाख तिरानवे हजार, ठीक है ना। ये बड़ी फास्ट बना रहे हैं बउआ, ठीक है। तो नहीं आप लोग जो है इनका पीछा कीजिए, देखिए कि इनका आंसर जो है सही है कि ऊपर ऊपर छलांग मारा मार दिए हैं। देखिए तो तनी कमेंट कसिए तो उन पर सही है कि गलत है। आ जाइए अब हम लोग जो है तीसरा वाले को जो है देखते हैं बउआ, ठीक है। तीसरा वाला जो है हम लोग देखते हैं, बनाते हैं बउआ, मिटा दें। <clears throat> Third number M N O four minus किसमें कन्वर्ट हो रहा है, एम एन टू प्लस में, ठीक है। <coughs> इसमें देखिए, इसलिए आप लोग को पहले ही हटा दिए थे क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। हाँ, ये तनी ज्यादा भाव खाएगी जी, ये ऐसी साली है, तीसरा नंबर वाली जो साली है ये ज्यादा भाव खाएगी, तो इसको जो है कैसे रास्ते पर लाना है इसके लिए एक्सपीरियंस होना चाहिए। अभी आप लोग जो है नए नवेले हैं तो आप लोग को जो है एक्सपीरियंस की कुछ कमी है, आप लोग को भी एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप लोग भी पहले इसी से टकराने का प्रयास कीजिएगा। आइए देखिए, M N O four minus है, आ यह किसमें कन्वर्ट होगा, एम एन टू प्लस में कन्वर्ट होगा। अब इसमें आपको यह बताना है कि M N O four minus कितना मोल इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके एम एन टू प्लस में कन्वर्ट हुआ है, यही जो है आपको फाइंड आउट करना है बउआ। अब इसको फाइंड आउट करने का तरीका हमने पहले बताया है, शायद आप गौर नहीं किए होंगे, ठीक है। किसी को याद होगा तो याद कर सकता है वो क्षण, वो पल जब हमने इसको बताया था, C R two O seven two minus को बताया था सी आर थ्री प्लस में कन्वर्ट करके, ठीक है। तब बउआ याद कर जहिया हम बतौले रहनी, आ नइखे याद आवत तब बोर्ड पर देख। आइए, सबसे पहले हम बताए थे कि इसमें करते क्या है कि पर दोनों तरफ एरो के साइन के लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों तरफ तत्व के परमाणुओं की संख्या को बराबर करते हैं।
तो इधर में एम एन एगो है राइट साइड में, और लेफ्ट साइड में भी एम एन एगो है। एकदम केयर करके जो है सुनेगा जी, ध्यान दे करके सुनेगा, फिर हम लोग बाद में जो है दूसरा चीज देखेंगे, दूसरे तरफ दिमाग नहीं ले जाना है। यहां पर देखिए, इधर लेफ्ट साइड में भी एम एन एक ठो और राइट साइड में भी एम एन एक ठो। अब बउआ क्या नहीं है, तो लेफ्ट साइड में ऑक्सीजन चार गो है और राइट साइड में ऑक्सीजन गायब है, तो ऑक्सीजन को लाएंगे, लेकिन डायरेक्ट ऑक्सीजन हम लोग ऐड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग फर्स्ट ईयर में ही पढ़े हैं रिडॉक्स रिएक्शन चैप्टर में, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, रिडॉक्स रिएक्शन के बैलेंसिंग में हम लोग पढ़े हैं बउआ कि to balance oxygen atom add required number of H2O to the deficient side. To balance oxygen atom add required number of oxygen, add required number of H2O to the deficient side. यानी ऑक्सीजन परमाणु को बैलेंस करने के लिए डायरेक्ट ऑक्सीजन हम लोग नहीं जोड़त है, का करत है, तब जल के बूंदा बूंद टपकावत है, केने जेने ऑक्सीजन की कमी रहत है। तो आइए, इधर चार ऑक्सीजन है, इधर ऑक्सीजन नहीं है, कितना ऑक्सीजन चाहिए? चार ऑक्सीजन चाहिए, तो ऑक्सीजन नहीं, चार मोल जल उधर टपकाएंगे। फोर एच टू ओ इधर टपका देंगे बउआ, फोर एच टू ओ, चार मोल एच टू ओ जोड़ेंगे तो चार गो ऑक्सीजन आ गया। अब बउआ चार गो ऑक्सीजन के साथ साथ घलुआ में हाइड्रोजन आ गया, घलुआ में हाइड्रोजन कै गो आ गया जी? आठ गो। अब हाइड्रोजन को बैलेंस करना है, और हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए चूंकि इधर हाइड्रोजन नहीं है तो इधर हम लोग हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए बउआ, ए बउआ यहां पर एट एच प्लस ऐड कर देंगे। यानी हाइड्रोजन को भी डायरेक्ट हाइड्रोजन लिख के संतुलित नहीं करत हैं, हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए H plus जोड़त है जिधर हाइड्रोजन कम होवत है, ठीक है। तो एट एच प्लस उधर जोड़ देंगे, तो एट एच प्लस का मतलब कै गो प्लस चार्ज, तो आठ गो प्लस चार्ज। अब आवेश बराबर कर देना है, आठ गो हाइड्रोजन लेफ्ट साइड, आठ गो हाइड्रोजन राइट साइड, चार गो ऑक्सीजन राइट साइड, चार गो ऑक्सीजन लेफ्ट साइड, मैंगनीज एगो राइट साइड, एगो मैंगनीज लेफ्ट साइड। अब आवेश को बराबर करना है, प्लस एगो एच पर एक प्लस तो आठ गो एच पर प्लस आठ, minus one, plus two, ज़ीरो हो जाएगा। अब आ जाइए बउआ, दोनों मिला के कितना जी? प्लस सेवन। आ इधर दोनों मिला के कितना? दोनों पर कुल आवेश कितना? प्लस टू। अब बउआ अब आवेश बराबर करना है, प्लस सात को प्लस टू के बराबर करना है, तो प्लस सेवन को प्लस टू के बराबर करने के लिए कितना इलेक्ट्रॉन किधर जोड़ें? तो आ जाओ, इधर इलेक्ट्रॉन जोड़ते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन का मतलब माइनस वन, एगो इलेक्ट्रॉन डाले प्लस सात से प्लस छह हो गया, फिर एगो और डाले प्लस पांच हो गया, फिर डाले, यानी पांच गो इलेक्ट्रॉन डाल देंगे इधर, पांच गो इलेक्ट्रॉन टपा टप टपा टप टपा टप डाल दिए, तब पांच गो इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या गो माइनस चार्ज, माइनस पांच। अब इतनी है दोनों के जोड़िए तो दोनों मिला के कितना हो जाएगा, प्लस टू जो है लेफ्ट साइड और प्लस टू और राइट साइड। तो इलेक्ट्रॉन जुड़ा किधर, M N O four minus में। इलेक्ट्रॉन जुड़ा किधर, M N O four minus में, यानी M N O four minus का एक मोल, क्या मोल M N O four minus है जी, एक आगे कितना है एक, एक मोल M N O four minus कितना मोल इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, पांच मोल इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, आ तब जाकर के एक मोल एम एन टू प्लस में बदल रहा है, बदल रहा है ना। तो आ जाइए बउआ, अब ऐसा हम लोग जो है भाषा लिख देंगे, भाषा लिखेंगे बउआ, एक मोल M N O four minus पांच मोल इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर एम एन टू प्लस में अपचयित होता है, अपचयित होता है। तो पांच मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान, इसलिए आवेश बराबर पांच मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश। आ जाइए, तब पांच गुणे छियानवे हजार पांच सौ कूलम नहीं हुआ का, जितना आएगा गुणा करके लिख दीजिएगा जी। आप लोग होनहार छात्र है ना जी, बन गया नहीं हो गया, नहीं आ जाएगा आंसर, बनाइए।
घट गया सर, न्यूमेरिकल करा रहे हैं तो क्या वैसे
हम्म
आधा हो गया सर।
चार लाख बयासी हजार पाँच सौ पच्चीस पैंतालीस तीन अड़तालीस, ठीक है। रविशंकर कुमार जी आपका आंसर जो है लग रहा है सही है। चलिए three point one three question, one two के बाद जो है वन थ्री देख लीजिए और पंद्रह मिनट वन थ्री क्वेश्चन। हाँ देखिए थ्री पॉइंट वन थ्री में कह रहा है कि विद्युत जो है वह फैराडे में बताना है। How much electricity in terms of Faraday, विद्युत धारा का मान फैराडे में बताना है। आ जाइए बउआ, लिखिए क्वेश्चन लिखिए थ्री पॉइंट वन थ्री। निम्न उत्पाद के लिए, निम्न उत्पाद के लिए, निम्न उत्पाद के लिए विद्युत धारा का मान, विद्युत धारा का मान फैराडे में बताइए, फैराडे में बताएँ, विद्युत धारा का मान फैराडे में बताएँ। पहला नंबर क्वेश्चन है 20 ग्राम, हाँ, द्रवित, द्रवित सी ए सी एल टू से 20 ग्राम कैल्शियम प्राप्त करने में, 20 ग्राम कैल्शियम प्राप्त करने में। सेकेंड नंबर, द्रवित A L two O three से 40 ग्राम एल्यूमिनियम प्राप्त करने में। ठीक है, चलिए यही दोनों क्वेश्चन है बउआ। आज जानते हैं कोई ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, कोई ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है बउआ। पता है एक रिलेशनशिप हम अभी आप लोगों को बता दे रहे हैं, उस रिलेशनशिप से एक क्वेश्चन बर्बाद हो जाएगा। वो रिलेशनशिप हुआ जो है गलती से मिस्टेक से छूट गया है, थ्योरी में ही बता देना चाहिए था हमको। <clears throat> कल इंग्लिश मीडियम में बताए थे, आप लोग भी जान लीजिए। चलिए लिखिए, वहीं पर थ्योरी में ही लिख लीजिएगा इसको, इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप। जानते हैं क्या है, देखिए फैराडे की संख्या, ठीक बता रहे हैं, फैराडे की संख्या निकालना क्या है आपको, फैराडे निकालना है। विद्युत धारा का मान किसमें बताना है, फैराडे में बताना है। फैराडे की संख्या बराबर तुल्यांकों की संख्या, इस ट्रिक को आप जानिएगा। फैराडे की संख्या बराबर तुल्यांकों की संख्या, तुल्यांकों की संख्या, और तुल्यांकों की संख्या को एन डैश से डिनोट करते हैं और फैराडे की संख्या को एन से डिनोट करते हैं। एफ से भी, फैराडे की संख्या एफ से हो गई। चलिए कोई दिक्कत, आप ध्यान दीजिएगा। अब दोनों को अलग-अलग निकालने का तरीका हम बता दे रहे हैं, बस बन जाएगा चुटकी में। ध्यान दीजिएगा, गौर कीजिए। <clears throat> देखिए Q बराबर एन एफ आप पढ़े होंगे, Q बराबर एन एफ, Q बराबर एन एफ पढ़े होंगे। N बराबर, N बराबर होता है Q upon F, N बराबर Q upon F, N बराबर हो गई फैराडे की संख्या, फैराडे की संख्या, Q हो गया आवेश, आवेश किसमें, कूलम में। आप फैराडे का मान कितना, छियानवे हजार पाँच सौ कूलम। ठीक है, Q बराबर एन एफ, N बराबर Q upon F, N का मतलब हो गया फैराडे की संख्या, Q हो गया आवेश का मान कूलम में, F हो गया छियानवे हजार पाँच सौ कूलम। अब आ जाइए तुल्यांकों की संख्या, तुल्यांकों की संख्या, तुल्यांकों की संख्या बराबर होता है फॉर्मूला पदार्थ का भार, पदार्थ का भार किसमें, ग्राम में, अपॉन ग्राम तुल्यांकी भार, पदार्थ का ग्राम तुल्यांकी भार जी ई डब्ल्यू। चलिए अब जो है पदार्थ आपको क्या मिलेगा, पदार्थ क्या मिलेगा, मूल रूप से तत्व मिलेगा। ऐसे तो पदार्थ अम्ल, क्षार, लवण है ना, तत्व, आयन सब मिलता है, लेकिन आपको मूल रूप से पदार्थ मिलेगा यहां पर तत्व। तत्व का तुल्यांकी भार आपको निकालने आना चाहिए और तत्व का तुल्यांकी भार आप निकाल लीजिएगा तो बस तुल्यांकों की संख्या निकल जाएगी। पदार्थ का भार ग्राम में, आप बटा में क्या जी, पदार्थ का ग्राम तुल्यांकी भार। और तुल्यांकों की संख्या जब निकल गई तो फैराडे की संख्या निकल गई। तुल्यांकों की संख्या पता, फैराडे की संख्या पता, तो आ जाइए तत्व का तुल्यांकी भार। तत्व का तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं इसको देख लीजिए।
सर पढ़ाइएगा सर पढ़ाइएगा
क्या
कुछ नहीं, दो घंटे का पढ़ाइएगा।
ना, डेढ़ घंटा। तो देखिए कैसे एक और फार्मूला है, तत्व का तुल्यांकी भार। तत्व का तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं, तत्व का तुल्यांकी भार बराबर, तो यहां पर तत्व का परमाणु भार, तत्व का परमाणु भार आप बटा में क्या, संयोजकता, तत्व का परमाणु भार आपन क्या जी, संयोजकता, वैलेंसी, वैलेंसी। कोई दिक्कत लीजिए। तत्व का परमाणु भार आ बटा में संयोजकता, किसी भी तत्व का तुल्यांकी भार यहां से आप निकाल लीजिए। यही फॉर्मूला याद रखना है, याद हो गया। जिस तत्व का तुल्यांकी भार निकालना होगा उसके परमाणु भार को उसकी संयोजकता से भाग दे दीजिए। जैसे इसमें कौन कौन तत्व है, कैल्शियम है, एल्यूमिनियम है, तो आ जाइए निकालिए कैल्शियम और एल्यूमिनियम का जो है तुल्यांकी भार हम आपको बताते हैं जी।
एग्जाम्पल, कैल्शियम का तुल्यांकी भार, कैल्शियम का तुल्यांकी भार बराबर तो कैल्शियम का परमाणु भार बटा में कैल्शियम की संयोजकता।
समझे चार्ज भी कर दिया जाता ना।
कैल्शियम का परमाणु भार 40 आ संयोजकता कितना?
हमारा दो घंटा का बैच है।
दो। हिंदी मीडियम
दोनों एक में कंबाइन करके पढ़ाएँगे ना।
डेढ़ घंटा, तो इसका चार्जर है
हाँ। नहीं जाएगा ना, एक्सटेंशन नहीं है ना।
ओ ठीक है। <coughs> इसी प्रकार इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। कैल्शियम का, एल्युमिनियम का निकालना होगा। मान लीजिए कि कैल्शियम के जगह पर किसका कर दिया, ए को बी कर देते हैं, एल्यूमिनियम का कर देते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल्युमिनियम का परमाणु भार, और यहाँ पर किसकी संयोजकता है, एल्युमिनियम की संयोजकता। एल्युमिनियम का परमाणु भार कितना, 27, एल्युमिनियम का परमाणु भार 27, एल्युमिनियम की संयोजकता 3, कितना आ गया, 9। ठीक है, अब बताइए, कुछ नहीं करना है। देखिए गौर कीजिए, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि विद्युत धारा बताइए, किसमें, फैराडे में। फैराडे की संख्या निकालनी है, किसकी संख्या निकालनी है, फैराडे की संख्या निकालनी है। क्वेश्चन में दिया क्या है, तो यह तत्व का भार दिया है। क्या दिया है, तत्व का भार दिया है। तत्व के भार से तत्व का तुल्यांकी भार निकाल दीजिए। और जब तुल्यांकी भार निकल गया, भार पता, तुल्यांकी भार पता, तो तुल्यांकों की संख्या पता, तुल्यांकी भार निकाल दीजिए। और तुल्यांकी भार निकल गया तो भार पता, 20 ग्राम कैल्शियम दिया हुआ है, भार पता, तुल्यांकी भार पता, तो तुल्यांकों की संख्या पता, और तुल्यांकों की संख्या को ही फैराडे की संख्या कहते हैं। अभी अभी हम आप लोग को बता दिए हैं कि तुल्यांकों की संख्या को ही क्या कहते हैं, फैराडे की संख्या कहते हैं। निकल गया। तो आ जाइए, जब भी आपको फैराडे की संख्या निकालनी होगी, तत्व का भार दिया रहेगा ग्राम में, तो आप तुल्यांकों की संख्या निकाल दीजिए। तुल्यांकों की संख्या निकल गया, स्क्रीनशॉट आप इसका ले लीजिए, ये वाला। देखिए, कोई ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है बहू।
दोनों बन जाएगा। एक वो हम बता देते हैं, दूसरा आप बना लीजिएगा। पहला बता देते हैं, 20 ग्राम कैल्शियम है, कैल्शियम का भार कितना ग्राम दिया हुआ है? 20 ग्राम दिया हुआ है। आपको क्या निकालना है? कैल्शियम का तुल्यांकी भार निकालना है। कैल्शियम तत्व है, तुल्य, तुल्यांकी भार कैसे निकलेगा? परमाणु भार बटा में संयोजकता, ठीक है। परमाणु भार कितना? 40। आ कैल्शियम सेकेंड एवर का है तो संयोजकता कितना? 2। कितना हो गया? 20, ठीक है। अब जो है निकालना क्या है? फैराडे की संख्या। तो फैराडे की संख्या बराबर क्या होता है? तुल्यांकों की संख्या, तुल्यांकों की संख्या होता है, ठीक है। तुल्यांकों की संख्या का फॉर्मूला अभी अभी हम लोग पढ़े हैं, क्या बउआ? तो भार अपॉन क्या जी? तुल्यांकी भार। भार दिया हुआ है क्वेश्चन में, कितना दिया हुआ है? 20 ग्राम। आप तुल्यांकी भार आप निकाले हैं कितना? 20। आ इसको भी किसमें रखना है? ग्राम में। कट के कितना हो गया? 1, यानी कितना फैराडे? 1 फैराडे, 1 फैराडे आ गया आंसर। दूसरा भी बन जाएगा इसी प्रकार। अब हम लोग इसके आगे जो है नेक्स्ट क्लास में बनाएंगे। अगर आप लोग को बनाने आएगा तो होमवर्क में बनाने आएगा तो होमवर्क में 3.14, 3.15, 3.16 तीनों क्वेश्चन बना करके लाइएगा और इसका सेकेंड नंबर बना लीजिएगा, ठीक है। एकदम इसी प्रकार, इसी प्रकार बनेगा बउआ। आज के लिए bye bye, good night all of you.